हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti IAS के Indepth प्रोग्राम में। मैं हूं केवल आपके सामने। आज हम एक ऐसे जीव के बारे में बात करने वाले हैं जिसे कहा जाता है दिमाग खाने वाला अमीबा। आखिर क्या है यह दिमाग खाने वाला अमीबा, इसके बारे में हम आज विस्तार से जानेंगे और जो भी प्रमुख बातें हैं जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है उसे समझने का प्रयास करेंगे। तो आखिर क्या है यह जीव, इसको हम जानेंगे एक खास पैटर्न में कुछ पॉइंट्स के माध्यम से, यानी कि खबर क्या है और चर्चा में क्यों है। उसके बाद जानेंगे कि आखिर यह अमीबा होता क्या है और जो खास किस्म का एक अमीबा है वह अमीबा क्या है और किस प्रकार से वह अस्तित्व में आया, यानी कि उसकी पृष्ठभूमि। और उसके बाद हम देखेंगे कि आखिर यह जानलेवा किस प्रकार से हो रहा है और दिमाग किस प्रकार से खा रहा है, यानी कि दिमाग को किस प्रकार से यह प्रभावित कर रहा है, यानी कि शरीर में यह गया है तो कुछ संक्रमण हो रहा है और वह संक्रमण किस प्रकार से होता है। और उसके बाद उसके हम कारण में जानेंगे कि जलवायु संकट भी इसके प्रसार में एक प्रमुख कारण है। अगली बात आती है कि इसके लिए आगे की राह क्या हो, तो इसे भी जानने का प्रयास करेंगे कि आगे की राह क्या होनी चाहिए। अंत में एक अभ्यास प्रश्न जो कि इस टॉपिक पर आपकी पकड़ को करेगा मजबूत। तो चलिए शुरू करते हैं। खबर आई है, brain eating amoeba kill South Korean man, what is the infection. आखिर यह infection क्या है, तो इसके बारे में हमें जानना है। अब यह तो खबर है, अब चर्चा में क्यों है? खबर में ही लिखा हुआ था कि एक कोरियाई नागरिक की मौत हो गई। कोरियाई नागरिक की मौत हुई, वह बीते दिनों कुछ समय के लिए Thailand में छुट्टी मनाने के लिए गया हुआ था और Thailand से छुट्टी मनाकर वापस आता है और अचानक से उसकी तबीयत खराब होती है और उसके बाद ही जल्द ही पांच दिनों के अंदर उसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद पता चलता है कि उसे खास किस्म का infection हुआ था, एक खास प्रजाति थी अमीबा की, उसके द्वारा। तो अब यह वह अमीबा था जो कि पहली बार अस्तित्व में नहीं आया था, यानी कि पहली बार पहचान में नहीं आया था। पहली बार तो पहचान में आया कोरिया में, कोरिया में भी कहां, South Korea में। लेकिन बात आती है कि इसके पहले भी यह मौजूद था, काफी समय से अलग-अलग देशों में इस, इसकी जानकारी मिल रही थी और यह किस प्रकार से खतरनाक है और क्यों इसे जानलेवा कहा जा रहा है, अब उसको आगे देखते हैं हम। तो सबसे पहले अमीबा क्या है ये जान लेते हैं, फिर अमीबा की उस प्रजाति पर भी आएंगे जो कि हमारे लिए बहुत ही जानलेवा हो रखी है। प्रोटोजोआ है एक प्रकार का अमीबा, एक कोशी जीव, जैसे हम हैं बहुकोशी जीव, अमीबा एक कोशी, एक कोशिका से ही बना हुआ है। इसे अपने जीवन में रहने के लिए, यानी इसे जीवित रहने के लिए सारे जो भी कार्य होते हैं एक कोशिका के माध्यम से ही संपन्न कराने होते हैं। इस वजह से इनका जो जीवन काल होता है बहुकोशीय जीवों की तुलना में कम होता है। ठीक है, अब अगली बात आती है कि इसका साइंटिफिक नेम क्या है, तो अमीबा प्रोटीस इसका साइंटिफिक नेम है।
अब यह अपनी संख्या किस प्रकार से बढ़ाते हैं, यानी कि प्रजनन किस प्रकार का होता है, तो हमें याद रखना है अमीबा का प्रजनन अलैंगिक प्रजनन होता है, लैंगिक प्रजनन नहीं होता है। इसका मतलब यह हुआ कि ये जो करते हैं क्या, द्विखंडन, अपने आप को दो, दो हिस्सों में बांट लिए, फिर दो से चार, इस प्रकार, ठीक है। तो यह तो हो गया अमीबा की कुछ प्रमुख क्वालिटी। उसमें से एक क्वालिटी क्या है, आकार की। तो आकार जो है हमेशा बदलता रहता है, स्थिर नहीं रहता है, ठीक है। इसके तीन प्रमुख भाग हैं, जिसको एक तो है हम कहेंगे कोशिका द्रव्य, दूसरा क्या कहेंगे प्लाज्मा झिल्ली, तीसरा क्या कहेंगे केंद्रक, न्यूक्लियस। आपने सुना भी होगा, नहीं सुना है तो जान लीजिए, ये तीन भाग हैं। अब ये अमीबा मुख्य रूप से कहां पे पाए जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए झीलों में, तालाबों में, नदियों में और अन्य ताजे पानी की सतहों पे। तो आपको याद रखना है ताजे पानी, fresh water में ही मिलेंगे, ठीक है। उसके अलावा झील, तालाब, नदियां, समुंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं नहीं लिखा है, खारे पानी में नहीं मिलेंगे, ठीक है। अगली बात होती है कि आखिर यह जो बीमारी हुई उस साउथ कोरियन व्यक्ति को, जिसकी वजह से उसकी डेथ हुई, आखिर वह किस प्रकार के अमीबा से हुई, तो उसका भी एक नाम है, उसका नाम है नगलेरिया फाउलेरी। एक अमीबा होता है खास प्रकार का नगलेरिया, नगलेरिया से ही उसकी एक प्रजाति है नगलेरिया फाउलेरी, ठीक है। यह जो नगलेरिया फाउलेरी है इसे ही brain-eating amoeba कहा जाता है। तो क्या यह ब्रेन को ईट कर लेता है, ब्रेन खा लेता है? नहीं, इंसान का दिमाग नहीं खाता है, बल्कि उसे प्रभावित कर देता है और जिसकी वजह से इंसान की डेथ हो जाती है, इंसान का दिमाग काम करने लायक नहीं बचता है, इसलिए कहा जाता है कि brain-eating amoeba. अगली बात आती है कि मनुष्यों को संक्रमित कर सकते हैं, यानी कि जो अमीबा की यह प्रजाति है वह मनुष्य को प्रभावित करती है और जानलेवा तो होती है। किस प्रकार से? दिमाग में infection और सूजन, जिसे हमने क्या कहा था, ब्रेन ईटिंग। तो यानी कि ब्रेन ईटिंग क्या है, दिमाग में infection और सूजन ही दरअसल ब्रेन ईटिंग। अब बात आती है कि यह जो समस्या है infection और सूजन की, यह किस प्रकार की समस्या है, इसका नाम क्या है कुल मिला के। तो इसके नाम के बारे में आपको याद रखना है कि इसे हम किस नाम से जानते हैं, प्राइमरी अमेबिक मेनिंगो इंसेफलाइटिस, ठीक है। शॉर्ट में हम क्या कह सकते हैं, PAM, ठीक है। हम शॉर्ट में ही नाम लेंगे PAM, इसका मतलब होगा प्राइमरी अमेबिक मेनिंगोफलाइटिस, ठीक है। अब इसको जान के रखना है आपको कि ये कहां मिलेगा, तो यह जो जानलेवा अमीबा है यह आपको मिलेगा गर्म मीठे पानी की झीलों में, नदियों में, नहरों में और तालाबों में। यानी कि गर्माहट होना जरूरी है, ठंडा होगा तो काम नहीं चलेगा। लिमिट भी है गर्म होने की, उसको आगे देखेंगे। इसकी पृष्ठभूमि देखिए क्या है। पहली बार कब मिला? पहली बार मिला 1937। किस नाम से जाना गया? नगलेरिया फाउलेरी, ठीक है। पहला मामला 1937 कहां पे हुआ था? अमेरिका में।
अमेरिका में भी कौन सा साइड था? दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका में यानी कि नीचे की तरफ मिला, भूमध्य रेखा की तरफ जो साइड है वो दक्षिण हो गया और ध्रुव की तरफ जो है वह उत्तर हो गया। कोरिया में पहली बार अभी हाल ही में यह जो केस कोरिया वाला आया है वह पहला केस है, यानी कि पहली बार कोरिया में अभी 2022 मिला। इसी प्रकार से बहुत सारे अलग अलग देशों में हो रहा है, यानी कि अमेरिका में तो है ही, भारत में भी अब आ चुका है, पहला केस साउथ इंडिया मिला, उसके अलावा पाकिस्तान में भी आ चुका, Thailand से वह व्यक्ति आया था, यानी कि उसे संक्रमण कहाँ हुआ होगा? Thailand में हुआ होगा। बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनमें यह हो चुका है। अब बात आती है, केसेस भी देख सकते हैं, 2018 तक तीन सौ इक्यासी केसेस थे, बहुत ज्यादा केस नहीं है कि उन्नीस सौ सैंतीस से दो हज़ार अठारह तक एक लंबा साल है जिसमें तीन सौ इक्यासी केस ही दर्ज किए गए, यानी कि बहुत ज्यादा केसेस तो नहीं आ रहे हैं, लेकिन केसेस आ रहे हैं, और जब केसेस आ रहे हैं तो उसमें मृत्यु हो ही रही है, यानी कि जानलेवा यह पूरी तरह से है। जान बचना लगभग नामुमकिन है, क्योंकि जितने भी केस हुए तीन सौ इक्यासी, इसमें सिर्फ सात लोग बचे हैं, सिर्फ सात लोग इसमें जीवित बच पाए हैं, बाकी सब मर गए। अब अगली बात होती है किस प्रकार से होता है संक्रमण। जैसे आपको पहले बात यह जानना जरूरी है कि संक्रमण किस प्रकार से हो सकता है, उसके लिए जरूरी है कि जो संक्रमण कर सकता है अमीबा वो जहां पे मौजूद है वहीं से शुरुआत होगी। तो आपको कहां पता है, गर्मी के महीनों में यह संक्रमण होता है। तो गर्मी के महीनों में क्यों? क्योंकि मैंने आपसे शुरू में बताया था जो झील है, तालाब है, नदियां हैं, fresh water है, उसे गर्म होना चाहिए, तो वहीं पे यह मौजूद होता है और तुरंत नहीं जाता है, लेकिन अगर चला गया तो नाक के रास्ते से जाएगा और परेशान कर देगा, यानी कि जान ही ले लेगा। तो अमीबा आपके नाक के जरिए बॉडी के अंदर जाएगा और नाक के जरिए नीचे नहीं जाएगा, दिमाग में जाएगा। उसका भी एक प्रोसेस है और उसका हमने नाम क्या दिया था? प्राइमरी अमेबिक मेनिंगो इंसेफेलाइटिस। ठीक है, अब बात आती है कि यह संक्रमण एंट्री कहां से ले रहा है? पानी से ले रहा है। तो पानी से अगर एंट्री ले रहा है तो यानी कि मनुष्य की नाक उस पानी के अंदर गई होगी, यानी कि वह नहाने के लिए उतरा होगा, उसने डुबकी लगाई होगी। जब उसका नाक पानी के अंदर गया, वहीं से अमीबा उसके नाक में मौजूद हुआ और नाक से उसके दिमाग तक पहुंचा। अब यहां पे एक सवाल आता है कि क्या यह संक्रामक बीमारी है, मनुष्य से मनुष्य में फैलती है? तो एक बात क्लियर समझ लीजिए, अभी तक जो रिपोर्ट आई है उनके अनुसार यही पता चला है कि यह बीमारी मनुष्य से मनुष्य में नहीं फैलती। बाकी आने वाले समय में, आने वाले शोध में अगर कुछ होगा ऐसा तो पता चलेगा। आगे देखते हैं, प्रमुख बात यह है कि यह किस प्रकार से दिमाग में पहुंचता है नाक से, उसके प्रोसेस है। प्रोसेस आप जैसे इस फोटो में देखेंगे तो यहाँ नाक से शुरू हुआ, एक दो तीन चार पांच छह और छह में यह आप देख सकते हैं दिमाग में पहुंच गया। तो एक दो तीन चार पांच छह क्या है इधर, पहला नसल कैविटी, नाक छिद्र है, नसल म्यूकोसा, नसल म्यूकोसा से तीसरा ओल्फैक्टरी नर्व्स, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, घ्राण तंत्रिका। इसके बाद क्रिब्रिफॉर्म प्लेट, उसके बाद फिर ओल्फैक्टरी बल्ब, उसके बाद ट्रोफोजोइट्स जो होता है ब्रेन में, यानी कि छठवां क्या हो गया, ब्रेन। ट्रोफोजोइट्स से मतलब क्या है, यह जो अमीबा है अपने लिए पोषण उसी शरीर से, जिस शरीर में मौजूद है उससे प्राप्त करके अपने आप को सुरक्षित और आगे के लिए तैयार कर पा रहा है। तो ये पूरी प्रोसेस है एक दो तीन चार पांच छह तक की, ठीक है। अब आगे की बात आती है कि इसके लक्षण और प्रभाव क्या है। तो देखिए, अगर जैसे ही कोई संक्रमित होगा तो उसके शुरुआती लक्षण 24 घंटे से लेकर के, कहीं 12 दिन लिखा कहीं 14 दिन, तो हम 14 मान के चलते हैं, 24 घंटे से 14 दिन के बीच में दिख जाएंगे, कम से कम 24 घंटे तो लगेंगे ही। अब लक्षण क्या है, एकदम शुरुआती लक्षण देखे जाएं तो तेज बुखार होगी, भयानक सरदर्द होगा, क्योंकि असर कहां पे जा रहा है इसका, सर की तरफ जा रहा है। मतली या उल्टी भी हो सकती है, ऐसा लगेगा कि उल्टी हो रही है या तो हो ही जाएगी। ये तीन जो है एकदम प्राथमिक लक्षण है। लेकिन उसके बाद क्या होगा, उसके बाद गर्दन में अकड़ होगी, लाइट को लेकर आंखों में जोर लगेगा, उसके अलावा उलझन होगी, हेलुसिनेशन भी हो सकता है, उसके अलावा संतुलन की हानि, दुस्वप्न वगैरह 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 हो सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं खास किस्म की समस्याएं हैं जिसका सीधा सीधा कहां से कनेक्शन है, आपके दिमाग से। अब देखिए, अगर एक बार यह हो गया, लक्षण दिखाई देने लग गए, लक्षण अस्तित्व में आ गए, तो उसके बाद कितने दिन लगेंगे, ज्यादा से ज्यादा औसतन जो लगभग निकला है पांच दिन। पांच दिन का औसत है कि पांच दिन में व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। और जैसे कि मैंने बताया कि बचने के चांसेस लगभग नगण्य के बराबर हैं, तो मान के चलते हैं कि एक बार अगर किसी को यह समस्या हुई तो बचना लगभग नामुमकिन है। हालांकि दवाइयां दी जाती हैं, जो सात लोग बचे, मैंने बताया 2018 तक के जितने केसेस थे उसमें सात लोग बचे। उसके लिए क्या दवाइयां दी जाती हैं वो भी देख लीजिए। कुछ दवाइयां हैं एम्फोटेरिसिन बी, एजिथ्रोमाइसिन, फ्लूकोनाजोल, रिफैम्पिन, इसके अलावा और भी दवाइयां हैं। तो इन दवाइयों से, ये वो दवाइयां हैं जो सिम्टम को देखकर दी जाती हैं, सिम्टम के हिसाब से दवाइयां दी जाएंगी। ये किस प्रकार की दवाइयां होती हैं, जो कि खास जो बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस होता है वह भी दिमाग पे असर करता है, और ये लक्षण भी बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस की तरह ही होते हैं। तो उस बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस की ही दवाइयां जो होती हैं इस समस्या में दी जाती हैं, पाम की समस्या यानी कि PAM जिसका हमने शॉर्ट नेम बनाया था। इसके प्रसार का कारण बताया गया है कि जलवायु परिवर्तन भी है, यानी कि जलवायु संकट भी है। तो किस प्रकार से है, देखिए, जो भी बहुत सारी गैसें जिनका उत्सर्जन हो रहा है वह वायुमंडल में मौजूद हैं, और वह जो वायुमंडल में मौजूद गैसें हैं यानी कि उसमें मात्रा जो है उनकी बढ़ती जा रही है। तो जो अतिरिक्त वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि CO2 है, आपको पता है इस CO2 की वजह से क्या हो रहा है, पृथ्वी का जो तापमान है वह दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। अब अगली बात देखिए यहीं पे आती है, जैसे ही पृथ्वी का तापमान बढ़ेगा तो नदी है, तालाब है, झरने हैं, जो fresh water है उसका तापमान भी बढ़ेगा, और जब उसका तापमान बढ़ेगा तो वह जो है इस अमीबा के लिए बहुत ही अनुकूल स्थिति होगी, वहां पर वह अपने आप को बेहतर तरीके से रख पाएगा और संक्रमित करने की अवस्था में रहेगा। अब देखिए यह जो नेगलेरिया फाउलेरी है 46 डिग्री सेल्सियस तक की गर्मी में पानी में मौजूद रह सकती है। आपको यह बात याद रखना होगा, पहले ही बता चुका हूं, fresh water में यानी कि जो नाली का पानी है, गंदा पानी है, खारा पानी, वहां पर यह नहीं होगा। यह अगर आप सवाल में पूछा जाता है तो अंतर आपको पता होना चाहिए। लेकिन तापमान की यहाँ पे जो बात चल रही है 46 डिग्री सेल्सियस तक यहाँ पर यह जो अमीबा है मौजूद रह सकता है, उसे दिक्कत नहीं होगी। कहीं कहीं पे कुछ अमीबा ऐसे होते हैं जो 46 से ऊपर की स्थिति में भी मौजूद रह लेते हैं। तो आपको याद रखना है कि तापमान जो बढ़ रहा है, जो नदी, तालाब, झील का तापमान जलवायु संकट की वजह से बढ़ रहा है, वह जिम्मेदार है कहीं ना कहीं इनके लिए अनुकूल वातावरण तैयार करने में, क्योंकि ये पानी में ही मौजूद होते हैं और अनुकूल स्थिति इनके हिसाब से बनेगी तो इनकी संख्या बढ़ेगी। क्योंकि इसका एक और उदाहरण आपको मैं बताऊं कि पहले शुरुआत में जो अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका में नीचे की तरफ जहां पर गर्मी ज्यादा रहती है, वहां के जो पानी के सोर्सेस हैं वो ज्यादा गर्म रहते हैं उत्तर की अपेक्षा, तो वहां पर पहले शुरुआत में ही मिला, लेकिन उत्तर की तरफ मौजूद नहीं था। लेकिन धीरे धीरे हाल के वर्षों में पता चला कि जो उत्तरी अमेरिका है उस तरफ के वाटर बॉडीज में भी यह अमीबा पाया जाने लगा है, कहीं कहीं पे मिलता रहा है इसके सैंपल, यानी कि यह उस क्षेत्र में भी जा रहा है जहां पे जो कि अपेक्षाकृत ज्यादा ठंडा था और वहां पर पहले नहीं मिलते थे, अब मिल रहे हैं, यानी कि यह ध्रुवों की ओर बढ़ते जा रहे हैं लगातार। तो इस प्रकार से देखा जाए तो हम जिम्मेदार ठहरा सकते हैं जलवायु संकट को। अब बात आती है आगे की राह की। तो आगे की राह क्या हो? देखिए यह एक ऐसी बीमारी है जो कि तय है कि जान लेके ही जा रही है। तो पहली बात तो हमें संक्रमित ही नहीं होना है। जो भी रीजन बताए गए हैं fresh water में, जिस प्रकार से जो सार्वजनिक जगह हैं जहां पे बहुत सारे लोग जाते हैं और fresh water है, नदी, तालाब, झील, उन जगहों से भी आपसे अपेक्षा की जाएगी कि आप ज्यादा ना हो इन्वॉल्व, वहां पे ज्यादा पानी में अपने आप को ना डुबाएं। दूसरी बात कि अभी इसका इलाज नहीं आया है। अगर इलाज नहीं आया है तो सीधी सी बात है कि आपको अपने आप को संक्रमित ही नहीं होने देना है। तीसरी बात कि अगर जलवायु परिवर्तन जिम्मेदार है तो यह बात आप समझ सकते हैं कि जलवायु परिवर्तन बहुत सारी चीजों के लिए जिम्मेदार होता ही रहा है।
और चूंकि एक लंबे प्रोसेस में ये अपने आप को बढ़ा रहे हैं, तो एक लंबे प्रोसेस में ही हम इस पर कंट्रोल पा सकेंगे और इसके इलाज को भी प्राप्त कर सकेंगे। तो यह जो एक प्रोसेस है, बहुत तुरंत हम कोई भी डिसीजन लेके इसमें हम निष्कर्ष तक नहीं पहुंच सकते हैं या तो इसका उपाय नहीं निकाल सकते हैं, हमें बचाव ही करना पड़ेगा। तो यह जो था आज का टॉपिक था। अब एक प्रश्न इस टॉपिक से जुड़ा हुआ, और प्रश्न क्या है कि अमीबा की किस प्रजाति को दिमाग खाने वाला अमीबा कहते हैं? आपके ऑप्शन है Naegleria fowleri, option B Naegleria, option C amoeba proteus और ऑप्शन डी एंसेफलाइटिस। अपना उत्तर आप कमेंट बॉक्स में देना ना भूलिएगा। आप उत्तर देते हैं तो हमें अच्छा लगता है। और जल्द ही हम मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।